दोस्तों नमस्कार आज आपम बात करेंगे राजस्तान नगरपाली का अधीनियम 2009 के अध्याई नमर पाच अध्याई नमर पाच की जब आपन बात करते हैं तो नगरपाली का निदी के बारे में जिसमें उल्लिक क्या गया दारा नमर 76 से लेकर 89 तक दोस्तों इसमें दारा ब पात करती है कि नगरपालिका के द्वारा अपना एक फंड क्रेज करा पड़ेगा जिसमें नगरपालिका की सभी प्रकार की जमाओं को सिवकार करेगा सभी प्रकार की जो जमाएं हो नगरपालिका नीदी में रखी जाएगी और नगरपालिका जो नीदी है वो नगरपालिका कि ट्रस्टी के तोर पर होगी नगरपाली का जो है उसको अपने पर्सनल यूज के लिए काम में नहीं लेगी इस बात का उलेग धारा नमर 79 के अंतरगर बताए गया ओके धारा नमर 80 में बताएगा कि नगरपाली का जो निदी बनाई गई है उसका उपयोग कहा होगा तो बे तोकि अलाब भी अगर कोई कारीय है जो लोक हितमे रहता है और नगरपाली का उसका निदी का काम में लिया जाएगा दारा नमर 81 ये कहते हैं कि नगरपाली का जब तक बजट में गई नहीं हो जाए तब तक नगर पाली का निदी का उल्लेक नहीं किया गया कि ज़रूत नहीं है बजट में चायों उसका उल्ले को या नहों, मैंकोर राज्य-सरकार को नगरपालीका के छेटर की जो करमचारी है, उनका वेतन, बहतन, गरेफार कि विखर्च करने होगे, इसके लिए बजट में प्रोविजस होने की कोई requirement नहीं होती इन खर्चों के अलावा दोस्तो नगरपाली का निदी से पैसा निकानने के लिए सबसे बज़ेट में इस बात का इसपश्टी करन होना जरूरी है according to धारा नमर 81 के आदाथ है सिंपल सब्सक्राइब में मैं कहुँ धारा 79 में नगरपाली का निदी का निदी का वननन है और 81 में का आगया कि नगरपाली का के फंड का उप्योग तब तक नहीं होगा जब तक उसमें बज़ट अनुदान में उसका लेके नहीं किया गया दी गई जान करी कैसी लगी दोस् डॉक्टर मुकेस पंचुली चैनल पर आप सब का दिन सुभरे दोसों धन्यवाद दोसों थैंक्यू समाथ दोसों